22 जुलाई यानी कि कल CBSE बोर्ड की इंटरमीडिएट और हाई स्कूल का रिजल्ट आया है, जिसमें लड़कियों ने काफ़ी बढ़ चढ़कर बाजियां मारी है। ऐसे में जनपद शामली का स्कॉटिश इंटरनेशनल स्कूल फिर से सुर्खियों में है, क्योंकि कल भी यहाँ पर इंडिया लेवल पर दिया नामदेव की लड़की ने टॉप किया है। लेकिन उसी स्कूल में एक लड़की हमारे साथ है जिसने सेकंड नंबर पे पोजीशन हासिल की है। उस छात्रा को कहीं ना कहीं थोड़ा ये डाउट है कि उसकी जो कॉपी चेक हुई है वो कहीं ना कहीं अच्छी तरीके से नहीं हुई है। तो इसी बात को लेकर के हम आज उस परिवार के बीच पहुँचे हैं। सीधा हम जो हमारे साथ छात्रा है उसी से बात करेंगे। गुड़िया, क्या नाम है आपका?
गार्गी शर्मा।
कौन सी क्लास में हैं आप?
टेंथ में।
अच्छा, कल रिजल्ट आया है, कितने परसेंट मार्क मार्क्स आए आपके?
98.2 परसेंट।
आप ही की एक फ्रेंड थी जिसने कल हंड्रेड परसेंट पाँच सौ में से पाँच सौ अचीव किए हैं, तो आपको क्या लगता है?
लगता है कि मेरे भी आ सकते थे लेकिन आ नहीं पाए किसी कारण। लेकिन मुझे लगता है कि कहीं मेरी बोर्ड की कॉपी में कुछ मिस्टेक हुई है, अब वो पता नहीं क्या मिस्टेक हुई है। जिसमें सोचा था जिन सब्जेक्ट्स में उनमें तो आई नहीं, और इंग्लिश और एसएसटी में दोनों में हंड्रेड है और सब में नाइन्टी सेवन है।
तो जिनमें आपके नंबर कम आए हैं उनके लिए आपने क्या सोचा है?
मैंने सोचा है कि एक बार कॉपी को रीचेक कराया जाए फिर से।
तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि आपके कम हैं और उसके ज़्यादा हैं?
मुझे इसलिए ऐसा लगता है क्योंकि जब मैंने एग्ज़ाम आके चेक करा था पेपर तो अच्छा गया था as comparison to other subjects. Maths और साइंस मेरा बहुत अच्छा गया था, लेकिन उन दोनों में ही कम रहे हैं नाइन्टी सेवन।
अच्छा, ये जो छात्रा रही है कल इंडिया टॉप पे, आप और वो दोनों दिया, तो दोनों कब से साथ पढ़ रहे थे और कैसा आपका दोनों का कंपटीटर एक दूसरे के साथ रहा है?
हम दोनों फर्स्ट क्लास से एक साथ ही पढ़ते हैं, कभी वो ऊपर होते हैं कभी मैं नीचे, कभी कभी बराबर भी हो जाता है। दोनों का ऊपर नीचे ही रहता है पोजीशन स्कूल में फर्स्ट क्लास से, अब टेंथ में आ गए सेम स्कूल में ही।
तो अभी जो आपका टेंथ का रिजल्ट आया, इसमें ऐसा क्यों डाउट हो रहा है कि भाई शायद मेरे हंड्रेड परसेंट नहीं आई, दिया कि हंड्रेड परसेंट आए हैं?
बस जो मैंने चेक करा आके कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि मैथ्स और साइंस में कुछ दिक्कत हुई है। हिंदी का तो कह नहीं सकते, हिंदी में तो मात्रा की मिस्टेक हो सकती है कुछ, और हिंदी का पेपर लेंथी भी था बहुत ज़्यादा, निबंध वगैरह में चेकिंग का टाइम नहीं मिला मिल पाया।
अच्छा, ये बताइए, आप दोनों नाइन्थ में भी एक ही साथ रहे होंगे जब साथ पढ़े लिखे हैं, तो नाइन्थ में आपके कितने थे और दिया के कितने थे?
हम दोनों हाफ ईयरली में मेरे हाईएस्ट थे, एनुअल में उसके हाईएस्ट थे, दोनों इक्वल ही रहता है।
अच्छा, आपने स्कूल में सेकंड पोजीशन पे रही हैं आप, इंडिया लेवल पे वो रही है, अगर मैं डिस्ट्रिक्ट की बात करूँ तो आप रही है। देखिए, कहीं ना कहीं छात्रा के पेरेंट्स भी इस बात को लेकर के थोड़ा सा संशय में है। हालांकि रीचेकिंग के लिए उन्होंने अप्लाई करने की बात कही है। गार्गी के फादर मेरे साथ हैं, उनसे भी बात कर रहे थे। अ, सर, शुभ नाम क्या है आपका?
संजीव शर्मा जी।
अच्छा सर, ये बताइए, आपकी बेटी ने अ, अच्छा टॉप किया है स्कूल, अच्छे उस पे लेवल पे, फिर भी आपको लग रहा है कि भाई कहीं ना कहीं कुछ कमी रह गई है?
देखो, जिस हिसाब से इसने तैयारी की थी उस हिसाब से इसके मार्क्स में कुछ कमी रही। जैसे इसने मुझे पेपर बताया आगे कि मेरा इतना अच्छा पेपर हुआ, लेकिन उस हिसाब से नंबर नहीं आ पाए।
जी।
कहीं ना कहीं कुछ मिस्टेक रही होगी या नंबरिंग की री उसमें चेकिंग में कोई ऐसी गड़बड़ रही, तो इसलिए रीचेकिंग कराना चाहते हैं हम उस कॉपी को।
ये आप आपकी सोच है, गुड़िया की सोच है या किसी के कहने पे आप ऐसा सोच रहे हैं?
नहीं नहीं, ये हमारी खुद अपनी सोच है जी। जब उसने इतना अच्छा पेपर किया तो हम अपनी तसल्ली करना चाहते हैं कि ऐसा क्या कारण रहा जो हंड्रेड में से नाइन्टी सेवन आए, हंड्रेड क्यों नहीं आए।
टोटल कितने परसेंट आए हैं गुड़िया के?
नाइन्टी एट पॉइंट टू।
अच्छा, तो अब आप कौन से सब्जेक्ट, किस किस सब्जेक्ट की चाहते हैं कॉपी रीचेक कराना?
इसमें साइंस और मैथ, क्योंकि ये दोनों पेपर इनके हंड्रेड ही गए।
अच्छा, क्या इस बात को लेकर के स्कूल के किसी मैनेजमेंट से चर्चा हुई है?
नहीं, चर्चा तो नहीं हुई, लेकिन जो विषय सब्जेक्ट टीचर है उनसे बात हुई तो उसके लिए उन्होंने कहा कि इसके लिए आप अप्लाई करो, रीचेकिंग कॉपी हो जाएगी, जो आपकी दुविधा है उसका समाधान हो जाएगा।
ठीक है, ठीक है। गार्गी की मदर भी हमारे साथ है, उनसे भी थोड़ा बात कर लेते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं शायद उनको भी लगता है कि उनकी बेटी पढ़ाई लिखाई में काफ़ी होशियार है और अब की बार जो मार्क्स आए हैं वो थोड़ा कम आए हैं। आपको क्या लगता है आपकी बेटी ने जैसा 98.2% हासिल किए हैं?
सर मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं चेकिंग में कुछ ना कुछ मिस्टेक है, जैसे कि बच्चा बता रहा है, बच्चे को सेटिस्फाइड करने के लिए, और हम भी देखना चाहते हैं कि बच्चा कहाँ तक सही वो सही है उसका, कहाँ तक गलत है, थोड़ी चेकिंग होनी चाहिए।
पढ़ाई में कैसी रही है गुड़िया, पहले भी पढ़ती रही है?
पढ़ाई में बहुत अच्छी रही है, फर्स्ट क्लास से फर्स्ट से टेंथ के फर्स्ट बोर्ड तक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा, हर चीज़ में हंड्रेड परसेंट रही, mostly hundred percent. First term के जो रिजल्ट था वो भी हंड्रेड परसेंट था।
यानी कि आप लोगों को भी विश्वास था कि आपकी बिटिया जो है वो हंड्रेड परसेंट लेकर के आएगी,
हाँ जी, हमें पूरा विश्वास था।
लेकिन वो विश्वास अभी
अभी हमारा विश्वास टूट गया। पता नहीं ये लक की बात है या फिर
अच्छा, ये, ये लगता है कि रीचेकिंग अगर कराई जाए तो कहीं ना कहीं दोबारा से ही अचीवमेंट मिल सकता है।
बच्चे को देखकर तो लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ होगा ज़रूर। बच्चे का अचीवमेंट देख के, उसकी मेहनत को देख के लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ चेंज है।
चलिए अच्छी बात है। आप कुछ कहना चाह रही हो गुड़िया? चलिए ठीक है। देखिए, हमने गार्गी शर्मा है जो स्कॉटिश इंटरनेशनल में इंडिया लेवल जो इंडिया लेवल पे टॉप करने वाली छात्रा दिया नामदेव से जो सेकंड नंबर पे रही है गार्गी शर्मा, हमने उनसे और उनके परिवार से बात की है। कहीं ना कहीं इनको भी ये लगता है कि ये भी हंड्रेड परसेंट अचीव कर सकती थी, इंडिया लेवल पे इनका नाम हो सकता था, लेकिन कहीं ना कहीं रीचेकिंग का इन्होंने जो है क्वेश्चन उठाया है कि कहीं ना कहीं इनकी कॉपियों की रीचेकिंग होनी चाहिए ताकि ये भी हंड्रेड परसेंट अचीव कर सके। अब बात है मैनेजमेंट पे और CBSE बोर्ड पे कि वो इनके द्वारा अप्लाई की गई रीचेकिंग की अपील को एक्सेप्ट करते हैं या नहीं। शामली से अपने सहयोगी सालिम के साथ अमित शर्मा, न्यूज़ 24।